Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे insecticide के बारे में बात करेंगे जो कि ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक दोनों तरह से मिलते हैं, यानी केमिकल वाला भी मिलता है और ऑर्गेनिक भी मिलता है। तो आप कोशिश कीजिए कि आप ऑर्गेनिक insecticide का यूज़ कीजिए और उससे भी बेस्ट है कि आप Homemade Insecticide का यूज़ कीजिए, क्योंकि वो जो तितलियां और मधुमक्खियां होती हैं उनके लिए जान का खतरा नहीं होता है। यानी कि जो हमारे गार्डन के लिए एंजल्स होती हैं वो Homemade Insecticide से सेफ रहती हैं। तो ये जो insecticide है इसका रैपर अभी खो चुका है क्योंकि हमें इस पर वीडियो नहीं शेयर करना था, लेकिन आज सोचा कि इसी पर वीडियो शेयर करते हैं। तो ये इस तरह से एक पॉलीथिन में है। तो जब आप किसी भी फर्टिलाइज़र शॉप पर जाते हैं या जहाँ पर कृषि का सामान मिलता है, खेती से रिलेटेड सामान मिलता है, तो वो आपको अपने आप insecticide दे देते हैं, क्योंकि हर जगह पर हर कंपनी का हर ब्रांड का insecticide नहीं मिल सकता है। जो वो मंगा कर रखते हैं वही हमें लेना पड़ता है, या फिर अगर आपको अपने मन से किसी ब्रांड का मंगवाना है तो वो आपको ऑनलाइन मंगवाना पड़ेगा। तो हमारे यहाँ पर भी एक इस तरह की शॉप है तो वो अपने आप ही दे देते हैं जो सही होता है। तो ये एक बॉटल है, तो ये ख़ास तौर से इसी के लिए ही है। इसमें जो होल्स थे वो अभी टूट चुके हैं और ये बॉटल लगभग तीस से पैंतीस साल पुरानी है। इसको दादाजी यूज़ करते थे हमारे, तो वही हम भी प्रयोग करते चले आ रहे हैं तब से इसी का। लेकिन हम insecticide बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं अपने गार्डन में, कभी-कभी ही इसकी ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि White Grubs कभी-कभी हो जाते हैं तो इसको सॉइल मिक्सचर में थोड़ा सा ऐड कर देते हैं, जो कि हमने बताया हुआ है White Grubs वाली वीडियो में, आप ज़रूर चेक कीजिए। एक ब्लैक Aphids वाली वीडियो में हमने शेयर किया हुआ है, उसमें भी आपको इसका तरीका पता चल जाएगा। बस हम एक दो कामों के लिए ही इसको यूज़ करते हैं, बाकी हमारे गार्डन में Insect अटैक बहुत कम होता है, लेकिन आपको बताना ज़रूरी है। दूसरी बात, इसका आपको बच्चों से इसको बहुत दूर रखना है, बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखिए और ख़ुद भी थोड़ा सा सावधान सतर्क रहिए। पहली बात तो हैंड ग्लव्स का यूज़ करना चाहिए, जो कि हमें बाद में लगा तो फिर तब तक देर हो चुकी थी, तो फिर हमने इस हैंड ग्लव्स का यूज़ नहीं किया क्योंकि हाथ इसमें बेकार हो चुके थे सारे। लेकिन फिर आप सावधानी इसमें बरतिए ज़रूर। एक तो हैंड ग्लव्स का यूज़ कीजिए और मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए जब आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो, क्योंकि हवा के ज़रिए ये सांस लेने पर अंदर भी जा सकता है, तो बहुत सावधानी बरतिए कोई भी insecticide या pesticide या फंजीसाइड यूज़ करते समय। तो इसको हम बॉटल में फिल कर लेते हैं और लास्ट में एक हम आपको बताएंगे कितना आसान तरीका है इसको प्रयोग करने का। तो बॉटल में इसलिए डालते हैं, वैसे तो पॉली बैग में ही रखा रहने दे सकते हैं, लेकिन बॉटल में डालने से क्या होता है, जब हम इसे यूज़ करते हैं तो हमारे हाथों पे ये नहीं लगता है, यानी कि टच नहीं होता है। सीधे इसको आप डायरेक्ट बॉटल से ही यूज़ कर सकते हैं, तो ये बहुत अच्छा तरीका रहता है। तो इसमें हम इसको पूरा भर देते हैं।
तो एक बार हमारे एक व्यूअर ने हमें Instagram पे फ़ोटो शेयर किया था, उन्होंने उन्होंने शायद सिक्सर कंपनी का insecticide लिया था, तो उन्होंने पूछा था क्या ये सही है, तो हमने उन्हें बताया था कि हाँ जी ठीक है। तो इस तरह से ब्रांड कोई सी भी हो सकती है, insecticide insecticide ही होता है। बाकी उसकी परसेंटेज पर डिपेंड करता है, ऊपर उस पर परसेंटेज भी मेंशन की हुई होती है। ज़्यादा आपको ज़्यादा परसेंटेज वाला नहीं लेना है क्योंकि वो प्लांट्स के लिए ज़्यादा घातक हो सकता है और उससे हमें भी नुकसान हो सकता है। तो थोड़ा नॉर्मल वाला ही आप लीजिए जिससे ज़्यादा नुकसान ना हो। जो चींटियाँ आपके पॉट्स में आ जाती हैं, चींटियों से बहुत लोग परेशान रहते हैं, उसके लिए आप हल्का सा स्प्रिंकल कर देंगे, मिली बग्स के लिए स्प्रिंकल कर देंगे और जो ब्लैक Aphids होते हैं उसके लिए स्प्रिंकल कर देंगे और White Grubs तो हमने बताया ही है। तो इससे क्या होता है, आप सॉइल मिक्सचर में भी हल्का सा इसको मिक्स कर सकते हैं। जो सॉइल है उसमें जो Insect अटैक होता है, मिट्टी के अंदर जो कीड़े होते हैं उसका प्रभाव कम होता है। तो देखिए इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे बढ़िया जो यूज़ होता है वो इस तरह की स्प्रे बॉटल से होता है, जो कि हमने घरेलू आपको पानी के लिए बनानी बताई है। बिल्कुल इस तरह का प्रयोग आप इस insecticide पाउडर को स्प्रे करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए एक छोटी सी बॉटल है, इसमें हमने थोड़ा सा insecticide डाला हुआ है, या आप फंजीसाइड भी इसमें ले सकते हैं। और देखिए इस तरह से स्प्रे करना होता है, बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और कमेंट बॉक्स में कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, ज़रूर पूछिए। एक बात और शेयर करनी थी, हमने कुछ वीडियो में बी एच सी पाउडर का आपसे जिक्र किया है। तो बहुत से लोग पूछते हैं कि बी एच सी पाउडर क्या है, हमने पता किया, हमें मिल ही नहीं रहा है। तो बी एच सी पाउडर अब बंद हो चुका है, नहीं आता है मार्केट में अब बी एच सी पाउडर। तो हमने बचपन से बी एच सी पाउडर का ही नाम सुना है, वही वर्ड हमने सुना है, तो अब तक वही वर्ड हमारे मुंह पर आ जाता है। तो बी एच सी पाउडर नहीं है वो, कोई भी उसकी जगह बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं आजकल, तो आप कोई भी insecticide ले सकते हैं जो आपके यहाँ पर मिलता है। ये ज़रूरी नहीं है कि कौन सा ब्रांड है, जो भी वो कंपनी है आप उसी कंपनी का ले सकते हैं और उनसे पता कर लीजिए जो शॉप वाले हैं कि ये ठीक है, कोई इससे हानिकारक प्रभाव तो नहीं है इसका, तो वही अच्छे से वर्क कर जाएगा। Thank you.